नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का daily current affairs के सेशन में। हम आज डिस्कस करने वाले हैं 16 और 17 फरवरी के Current Affairs के क्वेश्चंस, जो कि आपके Exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट कर देते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने किस बॉन्ड योजना को असंवैधानिक घोषित किया है? तो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को जो है उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला है, यानी कि असंवैधानिक बोला है, क्योंकि हम इस द हिंदू के आर्टिकल से देखते हैं कि Supreme Court declares electoral bond scheme unconstitutional. तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के द्वारा ये बात कही गई है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने इनको असंवैधानिक घोषित किया। यह योजना जो है इलेक्टोरल बॉन्ड की जो योजना है वो केंद्र सरकार द्वारा राजनीतिक फंडिंग में पारदर्शिता बढ़ाने के लिए राजनीतिक दल, दलों को दिए जाने वाले नकद दान के विकल्प के रूप में 2017 में शुरू की गई थी, ताकि जो पार्टीज हैं, हमारे पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनको कोई कैश दान, जो पार्टीज को जो फंड मिलता है वो कैश में ना हो बल्कि बॉन्ड के रूप में हो, इसलिए यह जो है इलेक्टोरल बॉन्ड लाना लाया गया था। पर इससे दिक्कत ये हो गई कि इसकी वजह से पता नहीं चलने लगा कि ये जो फंड है ये दे कौन रहा है। पहले जब कैश के फॉर्म में दिया जाता था तो बिल बनता था, उसमें पता चलता था कि किस इंसान ने यह फंड दिया है। पर जब से इलेक्टोरल बॉन्ड आए हैं उससे उसके बाद से पता नहीं लग रहा है कि किसने इनको ये फंड दिए हैं, क्योंकि बीजेपी पार्टी को सबसे ज्यादा जो फंड्स हैं वो दिए जा रहे हैं। तो इसमें पारदर्शिता लाने के लिए ये जो इलेक्टोरल फंड, इलेक्टोरल बॉन्ड जो है उसको असंवैधानिक घोषित घोषित किया है सुप्रीम कोर्ट ने और उसको बंद करने को कहा है। ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम है ये 2017 में शुरू की गई थी। इस पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि बॉन्ड की गोपनीयता बनाए रखना असंवैधानिक है, यानी कि नाम नहीं बताना ये ऐ सबको राइट टू नो का अधिकार है। यह स्कीम सूचना के सूचना के अधिकार का उल्लंघन करता है, यानी कि सबको पता होना चाहिए देश में कि आपको फंड्स के कहाँ से आ रहे हैं। तो ये इलेक्टोरल बॉन्ड क्या, तो 2017 के बजट में उस वक्त के वित्त मंत्री थे अरुण जेटली, जिन्होंने चुनावी या इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को पेश किया था। 2 जनवरी 2018 को केंद्र सरकार ने इसे नोटिफाई किया था। ये एक तरह का प्रोमिसरी नोट होता है, इसे बैंक नोट भी कहते हैं। इसे कोई भी भारतीय नागरिक या कंपनी खरीद सकती है। उस वक्त जो इलेक्टोरल बॉन्ड है वो एसबीआई बैंक एसबीआई बैंक को चुना गया था इलेक्टोरल बॉन्ड के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई बैंक को कहा है कि आपके पास जो भी डाटा है इलेक्टोरल बॉन्ड से रिलेटेड वो आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को दो और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को उस डाटा को वेरीफाई करके अपनी इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे पब्लिक के लिए डाल देगी, ताकि पब्लिक भी देख पाए कि इनको फंड्स कहाँ से मिले थे, किस पार्टी को कितना फंड किसने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ने किस राज्य में बरसिंगसर और ऊर्जा सौर ऊर्जा संयंत्र की आधारशिला रखी है? तो प्रधानमंत्री ने 16 फेब को 16 फेब को राजस्थान के बीकानेर में।
राजस्थान के बीकानेर में फाउंडेशन स्टोन रखा है NLC India solar power plant का। ये जो है बीकानेर में रखा गया है, बरसिंगसर जो है बीकानेर का क्षेत्र है जहाँ पे इसको रखा गया है। ये stone for 300 megawatt solar power यहाँ से जो है जनरेट की जाएगी। नवीकरणीय ऊर्जा को बढ़ावा देने और नेट शून्य दृष्टिकोण यानी नेट ज़ीरो को प्राप्त करने के लिए, करने के सरकार के प्रयासों के तहत इन्होंने बीकानेर ज़िले में 300 मेगावाट के बरसिंगसर सौर ऊर्जा संयंत्र की आधारशिला रखी है 16 फेब को। इसमें वर्तमान में 250 megawatt Barsingsar thermal power station संचालित करता है, जो राजस्थान राज्य को लागत प्रभावी बिजली प्रदान करता है। बात करें इसके बारे में, इतना काफ़ी है कि ये कहाँ पे किया गया है कि बीकानेर का जिला है बरसिंगसर, वहाँ पे इसको रखा गया है। अब बात करें कि राजस्थान में और कौन कौन से सोलर पावर प्लांट्स हैं, तो बडला सोलर पावर प्लांट है, Phalodi Pokhran solar park, Fatehgarh Nokh solar park, Pugal solar park phase, RVUN solar park और मठानिया सोलर पावर प्रोजेक्ट्स जो हैं राजस्थान के मेन सोलर पावर प्लांट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलान नौसेना अभ्यास का बारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये विशाखापट्टनम में आयोजित किया जाएगा। ट्वेल्थ एडिशन है ये मिलान एक्सरसाइज का, ये भारत द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है, भारत इसकी मेजबानी करता है हमेशा। ये विशाखापट्टनम में होने वाला है। इसमें पदा पचास पचास कंट्रीज़ की जो है नेवल नेवल सेनाएँ जो है, एयरक्राफ्ट्स हैं, वो सब इसमें शामिल होंगी इस एक्सरसाइज में। इसमें यूएस भी होगा तो रशिया भी होगा, इजराइल भी है तो ईरान भी है, तो सभी दुश्मन देश जो है ना वो भी इसमें शामिल हैं इस मिलान एक्सरसाइज में। ये ट्वेल्थ एडिशन है, ये 19 फरवरी से 27 फरवरी तक आयोजित किया जाने वाला है विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट है, मिलान नौसैनिक अभ्यास का यह संस्करण 50 से अधिक देश भाग लेंगे इसमें 19 से 27 फरवरी तक। इसका जो थीम है, इस अभ्यास का मुख्य उद्देश्य है वो है सुरक्षित समुद्री भविष्य के लिए नौसेना गठबंधन बनाना जो है इस इस मिलान एक्सरसाइज का उद्देश्य है। इसमें खुले समुद्र में सुरक्षा बढ़ाने, जैसे कि आजकल जो रेड सी है, समुद्र, इंडियन ओशन, रेड सी, वहाँ पर काफ़ी घटनाएँ बढ़ गई हैं, तो उसका उसकी सुरक्षा के लिए अभ्यास किया जा रहा है। हालाँकि हमेशा ही दुनिया भर के जितने भी ओशन सीन्स हैं, समुद्र हैं, उनकी सुरक्षा के लिए इस एक्सरसाइज को ऑर्गेनाइज किया जाता है भारत द्वारा। पर इस बार मेन फोकस है इंडियन ओशन और रेड सी के तरफ़। ये भाग लेने वाले नौसेनाओं के बीच सहयोग और विचार साझा करने की सुविधा प्रदान करना है इस थीम, इस एक्सरसाइज का उद्देश्य। इसका प्रा, प्राथमिक उद्देश्य यह है भी यह भी है कि इसमें सभी जो शामिल होने वाले लोग नेवीज हैं के लाभ के लिए समुद्री व्यापार की सुरक्षा सुनिश्चित करना है। रेड सी में हो रहे हम रेड सी में जहाजों पर हुतीज या फिर जो सोमालिया है वहाँ के जो डाक पायरेट्स हैं उनके द्वारा जो जहाज़ हैं उन पर हमले किए जा रहे हैं, उसको भी उससे समुद्री व्यापार जो है दुनिया भर का वो प्रभावित हो रहा है, तो उसकी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए भी यह अभ्यास का इस बार उद्देश्य है। मिलान एक द्विवार्षिक बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास है जो 1995 में भारत की पूर्व की ओर देखो, यानी कि लुक ईस्ट पॉलिसी जो है भारत की 1992 में स्टार्ट की गई थी लुक ईस्ट पॉलिसी। 1992 में जब प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव, उस टाइम लुक ईस्ट पॉलिसी के तहत यह मिलान एक्सरसाइज शुरू की गई थी और लुक ईस्ट पॉलिसी आई थी 1992 में, जिस वक्त प्रधानमंत्री थे नरसिम्हा राव, और ये एक्सरसाइज स्टार्ट हुई थी 1995 में पहली बार की गई थी। इस अभ्यास में विदेशी देशों की भागीदारी शामिल है। पहले संस्करण में, यानी जब पहली बार भारत ने ये एक्सरसाइज की थी उस वक्त कौन-कौन शामिल था? इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड ने भाग लिया था। इस बार यह इस एक्सरसाइज का ग्यारहवां संस्करण आयोजित होने जा रहा है 19 से 27 फरवरी के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलहवां विश्व सामाजिक मंच सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो यह काठमांडू में शुरू हुआ है। World sixteenth world social forum conference है ये, जो कि काठमांडू में स्टार्ट हो गई है। फाइव डेज की एक, ये एक कॉन्फ्रेंस है जो कि काठमांडू में स्टार्ट हो गई है। Sixteenth conference of world social forum आज स्टार्ट हुई है, यानी कि सॉरी फिफ्टीन फेब को स्टार्ट हुई है, फिफ्टीन फेब को स्टार्ट हुई है, पांच फाइव डेज के लिए चलने वाली है। इसकी थीम क्या है? ये फाइव डे है जिसकी थीम है another world is possible. Banner aims to open horizontal exchange among civil society organisations. Basically इस जो कॉन्फ्रेंस है इसमें सिविल सोसाइटीज जो होती हैं वो शामिल होती हैं। इसमें एक और दुनिया संभव है के बैनर के तहत इसका पांच दिवसीय कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें समाज संगठनों, सामाजिक आंदोलनों, ट्रेड यूनियनों के बीच इसमें बातचीत का आदान प्रदान होता है। इसमें 92 देशों से करीब चालीस हजार लोगों के हिस्सा लेने की उम्मीद है पांच दिन के दौरान। वर्ल्ड सोशल फोरम नागरिक समाज संगठनों की एक वार्षिक सभा होती है जो कि पहली बार ब्राजील में आयोजित की गई थी 2001 में। 2001 में अपनी स्थापना के बाद से वर्ल्ड सोशल फोरम सामाजिक आंदोलनों, यूनियनों और कार्यकर्ताओं का केंद्र रहा है। 92 देशों के बारह सौ बावन से अधिक संगठनों के पांच दिवसीय फोरम में व्यक्तिगत और वस्तुत्व भाग लेने की लोगों की उम्मीद है, जो 19 फरवरी को समाप्त हो, समाप्त होगा 15 फेब से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआरसीटीसी के चेयरमैन और एमडी कौन बने हैं? हाल हाल रिसेंटली किनको नियुक्त किया गया है chairman and MD of IRCTC? तो संजय कुमार जैन है, इनको इस आईआरसीटीसी का चेयरमैन और एमडी नियुक्त किया गया है। Sanjay Kumar Jain assumes charge as IRCTC chairman and managing director. ये खबर है 15 फरवरी की। 14 फरवरी 2024 को इनको नियुक्त किया गया था, खबर आई है 15 फरवरी को।
यानी कि Indian Railway Catering and Tourism Corporation, इसके चेयरमैन इनको बनाया गया है। Sanjay Kumar Jain Indian Railway Traffic Services के 1990 बैच के अधिकारी और चार्टेड अकाउंटेंट भी। सार्वजनिक उपक्रम, रेल मंत्रालय, लोक उद्यम विभाग जैसे कई सरकारी विभागों में काम कर चुके हैं। ये 31 दिसंबर 2026 को रिटायर होंगे, तब तक या फिर उस जब तक कोई अगला आदेश नहीं आता तब तक वो इसी पोस्ट पर रहने वाले हैं। ये आईआरसीटी का आईआरसीटीसी का जो चेयरमैन और एमडी का पद है, ये जनवरी 2021 से खाली है। वो रिटायर्ड हो गए थे महेंद्र प्रताप माल के बाद यह पद जो है वो खाली था 2021 से, यानी कि लगभग तीन साल हो गए हैं। Indian Railway Catering and Tourism Corporation की स्थापना 27 सितंबर 1999 को हुई है, हुई थी। आईआरसीटीसी जो है वो भारतीय रेलवे भारत सरकार के रेल मंत्रालय के अधीन ही एक संस्था है, एक पार्ट है, उसका डिपार्टमेंट है। यह भारतीय रेलवे के लिए इसका आईआरसीटीसी का कार्य है कि टिकट, खान पान और पर्यटन सेवा प्रदान करता है। ये इंडियन रेलवेज के जो सफर कर रहे हैं यात्रियों को ये टिकट, खान पान और पर्यटन सेवाएं प्रदान करता है। इस पे जाके हम टिकट्स बुक करते हैं, अपनी जो पर्यटन सेवाएं, पर्यटन टूरिज्म सेक्टर्स जो हैं उनको देखते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको सेशन पसंद आया होगा। पसंद है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।